हेलो दोस्तों, Hero Indian Super League season nine में अब तक Northeast United Fc ने तीन मैचेस खेला है, बेंगलुरु एफसी के खिलाफ, हैदराबाद एफसी के खिलाफ और last night East Bengal FC के खिलाफ। और इन तीनों ही मैचेस में Northeast United Fc को बुरी तरह हार का सामना करना पड़ा है। हालांकि बेंगलुरु एफसी के खिलाफ सेकेंड हाफ में Northeast United Fc ने काफ़ी अच्छा प्रदर्शन किया था और उस प्रदर्शन के बाद सबको लग रहा था कि Northeast United Fc अपने होम ग्राउंड में काफ़ी अच्छा प्रदर्शन करेगी, लेकिन दोस्तों हैदराबाद एफसी और ईस्ट बंगाल एफसी के खिलाफ अपने होम ग्राउंड में तीन गोल के मार्जिन से हारी है Northeast United Fc और इससे काफ़ी ज़्यादा हताश है Northeast United Fc के फैंस, जो काफ़ी अच्छे नंबर्स में आ रहे हैं पिछले दो Northeast United Fc के होम मैचेस में। लेकिन दोस्तों Northeast United Fc के फैंस को हमेशा निराशा ही लगा है अब तक तीन मैचेस में। तो यहाँ पर Northeast United Fc के प्लेयर्स के बारे में अगर बात किया जाए, लास्ट नाइट में बात करूं तो Northeast United Fc के प्लेयर्स के बॉडी लैंग्वेज को देखकर मुझे तो ऐसा नहीं लग रहा था कि यहाँ पर Northeast United Fc जीत सकती है। उल्टा अवे मैच खेलने आई ईस्ट बंगाल एफसी ने काफ़ी अच्छा कॉन्फिडेंस दिखाया और इस मैच से अच्छा खेल कर तीन पॉइंट लेकर गए, जो कि Northeast United Fc को करना चाहिए था। लेकिन दोस्तों Northeast United Fc के सारे प्लेयर्स के अगर बॉडी लैंग्वेजेस देखे, कॉन्फिडेंस देखे तो काफ़ी ज़्यादा लो लग रहा था मेरे ख्याल से। आप अपना ओपिनियन ज़रूर बताना कमेंट सेक्शन पर। और यहाँ पर कोच को भी मैं थोड़ा सा ब्लेम करूंगा कि कोच ने कुछ गलत टैक्टिक्स यूज़ किए हैं।
तो दोस्तों हम दो मैचेस के बारे में बात नहीं करते हैं जो Northeast United Fc ने खेला है बेंगलुरु एफसी और हैदराबाद एफसी के खिलाफ। हम लास्ट मैच के बारे में ही बात कर लेते हैं। ईस्ट बंगाल एफसी के खिलाफ जो Northeast United Fc दो शून्य से पिछड़ रही थी, तो वहीं पर एमेका को उतार देना चाहिए था Northeast United Fc के कोच को। तो यहाँ पर Northeast United Fc के कोच ने काफ़ी बड़ी गलती कर दी एमेका को देर से उतारने की, और उसका खामियाजा Northeast United Fc को ये मैच हारना पड़ा। तो दोस्तों Northeast United Fc के कोच एमेका को अगर जल्दी मैदान पर उतार देते तो शायद रिजल्ट कुछ और भी हो सकता था, लेकिन वही हर सीज़न के जैसा ही Northeast United Fc का ये सीज़न का शुरुआत भी काफ़ी ज़्यादा ख़राब रहा है। तीनों मैचेस में ही हार का सामना करना पड़ा है Northeast United Fc को और पॉइंट्स टेबल में सबसे नीचे है Northeast United Fc. तो दोस्तों मुझे ऐसा लगता है कि Northeast United Fc के प्लेयर्स का कॉन्फिडेंस अगर ऐसा ही चलता रहा तो Northeast United Fc का ये सीज़न भी काफ़ी ज़्यादा ख़राब होने वाला है। होप करता हूँ कि Northeast United Fc काफ़ी अच्छा कमबैक करे। तो आप सभी को क्या लगता है दोस्तों कि Northeast United Fc की टीम कमबैक कर भी पाएगी या फिर नहीं? आप अपना राय ज़रूर कमेंट सेक्शन पर बताना। तो चलिए दोस्तों फिलहाल ये वीडियो में इतना ही था। आशा करता हूँ कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा और अच्छा लगा तो लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर दो।